हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टो तिवारे अकेडमी, तो अब हम प्रशनावली एक पॉइंट एक आरम करते हैं, चलिए, सबसे पहले उसका प्रथम प्रशन पढ़ लेते हैं, यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि निर्म ने लिखे संख्याओं का HCF ग्याद करने के लिए Euclid विभाजन अल्गोरिफ्म का प्रयोग किजी, तो देखे HCF को हम हिंदी में मासापा बूलते हैं, महतम समाप वर्थिया, तो देखे यह तो हमें पता है, अब Euclid विभाजन अल्गोरिफ्म इसका प्रयोग करके हमें यह निकालना है, तो चलिए इसको भी समझ लेते हैं, अब यह क्या होता है, तो चलिए, अब हम कुश्चन से इसको समझते हैं, तो देखे पहले वाले भाग में आपको दिया हुआ है, कि 135 और 225 का आपको मासापा निकालना है, और आपको बोला गया है, जो विधी आपको यूज करनी है, वो है Euclid व 225 को अगर 135 से भाग करेंगे, तो आपको पास जाएगा एक बार जाएगा और 135 आगया, फिर आपको मिलेगा कि एक बार तो जाएगा, लेकिन आपके पास जो सेस्फल आएगा, वो 90 आजाएगा, अब इस 90 से आप इस दुबारा 135 में भाग देंगे, तो देखे 135 बराबर, अभी आप इस 45 से इस 90 में भाग देंगे, तो देखें, आपके पास आ जाएगा 90 बराबर, ये तो पूरा-पूरा चला जाएगा 2 गुणा 45 प्लस 0, तो जहां पर भी सेस्फल 0 आ जाए, आप वहां पर रुप जाएंगे तुरन, और अब यहां पर आप HCF लिख सकते हैं, तो देखें, HCF यहां पर आपने देखा 45 का भाग 90 में पूरा-पूरा चला गया था, इसलिए HCF यहां पर 45 आ जाएगा, तो इस तरीके से आपका ये HCF आ जाएगा, और इसी विदियो को हम बोलते हैं, यूकलिड विवाजन अल्गोरिफ्म, यह यूकलिड विवाजन विदि, अब ये समय लेते हैं, कभी कबार छात्रों को इसमें दिक्कत हो सकती है, कि वो एक दम सीज़े ये नहीं लिख सकते, है ना, जैसे हमने यहां पर ये लिखा है, तो अभी उसके लिए समय लेते हैं, हमारे पास बहुत अच्छा तरीका होता है उसके लिए, तो देखे, सबसे पहले आप 135 से भाग देंगे 220 में, क्योंकि सबसे छोटा तो 135 से 220 से भी, तो वो आपने देखा कि एक बार जाएगा, तो आपने 135 कर दिया, फिर आपको यहाँ पर मिलेगा 90 सेज, अब इस 90 से आप इस वाले 135 में दुबारा भाग देंगे, तो देखे, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, अब देखे, यह एक बार जाएगा दुबारा, तो यह 90 आ गया, और इस तरीके से 45 आजाएगा, अब इस 45 से आप 90 में दुबारा भाग देंगे, तो देखे, यह दो बार गया, और यह आपके पास 0 बच जाएगा, तो इस तरीके से आपने यह देखा, कि चुकि 45 का भाग 90 में देने पर 0 6 आया था, इसलिए यह 45 से आपका HCF हो जाएगा, तो अब ही आप देखो, कि जैसे जैसे हमने यहाँ पर भाग दिया है, उसी तरीके से हमने यहाँ पर इसको लिखते गए, आप देख सकते हैं, जैसे आपने 225 में 135 का भाग दिया, तो आपने देखा एक बार गया वो, और 90 से इस बचा, तो देखी हमने एक गोड़ा 135 प्लस 90 लिख दिया, इसी तरीके से अब आप इस 90 से 135 में भाग देंगे, तो देखी यह वाली लाइन लिखी हुई है, एक बार जाएगा, तो देखी एक बार लिखा है, और आपने देखा सेसफल तो 45 भचाता, तो 45 दिया, अब इसी 45 से आपने देखी है, इस 90 में भाग दिया है, अर्था 30 में भाग दिया, तो आप देखी दो बार आपका भाज्य हो जाएगा, और यहाँ, सुरी, दो बार भागफल हो जाएगा, और आपके पास सेसफल 0 बचेगा, और तब हमने आपको बोला, जब भी सेसफल 0 बचेगा, तो आप यह बोल सकते हैं, यहाँ पर जो आपके पास संख्या लेकिए होगी, वही दी गई दो संख्याओं का, HCF या महत्तम समाप वर्थिफ हो जाएगी, तो देखिए, अब हम दूसरे वाले प्रश्ण पर देख लेते हैं, दूसरे वाले प्रश्ण में आपको दिया हुआ है, 196 और, 38220 है यहाँ पर, तो अभी आपको इसका HCF अर्थात महत्तम समाप वर्थिफ निकालना है, तो देखिए, अगर आप एक बार में CG ना लिख पाएं, यह जैसे हमने यहाँ पर लिखाएं, तो आप एक बार रफ में कुछ इस तरीके से भाग दे कर देख लेते हैं सबसे पहले, तो देखिए, 196 से हम भाग देंगे, 38220 में, तो देखिए, आपके पास 38220 हमने यहाँ पर लिख दिया, अब यहाँ पर आप देखो, कि अगर आप 196 से इसमें भाग दोगे, तो आपके पास एक बार जाएगा, क्योंकि 196 गुणा 2-392 होता है, तो 196 यहाँ पर लिख दिया आपने, तो आपके पास देखिए, नो बार चला जाएगा, तो आप देख रहे हो कि यह यहाँ से, देखिए, नो गुणा 6 यहाँ पर, 4 आ जाएगा, 9 ने में 81 और 4, 86 के 6 हांसल 8, 9 एकम 9 और 8 सकतर है, तो अभी आप देखो, 12 में से 4 गए, तो 8 बचे, फिर आपने देखा, कि 15 में से 6 जाएंगे, तो यह आपके पास 9 बचे जाएगा, और यह आपके पास 980 बचाए, तो अगर आप 196 से 980 में भाग देंगे, तो यह 5 बर जाएगा, तो यह आपके पास 980 बच गया, तो आपने देखा कि 196 तो completely divide कर रहा है, 38 से 8 220 को, तो यहाँ पर, चूंकि सेस्फल 0 जहां जाँ बच जाए, आप तुरन तुम्हार रुख जाएंगे, और बोल देंगे यह वाला जो भाजक है, भही आपका HCF हो जाएगा, तो अभी तो हमने इसको rough method से, बेसिकली एक बार भाग करके देखाए, अब हम यूकल्ड विधी से इसको लिख देते हैं, जो हमने किया है यहाँ पर, तो देखिए, आप लिख सकते हो 38,220 बराबर, 195 गुणा, 196 प्लस, 0 से इसफल आया है, तो चूंकि 0 से इसफल आया है, तो आप यह जो भाजा के आपके पास, इसी को आप HCF बोल देते हैं, तो इस तरीके से आपका HCF 196 हो जाएगा, चलिए, अब हम अगले भाग पर बढ़ते हैं, भाग संख्या 3 पर, तो यहाँ पर आपको तीसरे भाग में दिया हुआ है, दो संख्याएं हैं, 866 और 255, तो अभी आप इनका HCF निकालेंगे, तो देखें, सबसे पहले हम रफ वर्ख थोड़ा कर लेते हैं, अठाथ भाग करेंगे 255 का 866 में, तो आप देखेंगे, यह आपके पास 3 बार चला जाएगा, तो यहाँ से आपके पास आजाएगा 5, 6, और यहाँ से 7 आगया, तो अभी आपने देखा है, यह आपके पास solve करने पर 102 बचेगा, अब चुक्कि सेसफल 0 तो नहीं आया, सेसफल तो 102 आया है, तो आप इस 102 से, इस 255 में दुबारा भाग करेंगे, तो आपके पास यह दो बार चला जाएगा, तो यहाँ से आपको मिलेगा 204, तो देखे, आपके पास 51 सेस बचेगा, फिर आपने देखा, दोबार आपके पास 0 सेस नहीं बचा, 51 बचा है, तो आप इस 51 से, अब इस 102 में भाग देंगे, तो देखे, 102 में जब आप भाग देंगे, तो आप देखेंगे कि ये तो दो बार आपके पास चला जाएगा भाग, पूरा-पूरा, तो ये आपके पास 102 आ गया, और यहाँ पर आपने देखा कि सेसफल 0 बचा, अर्थात कुछ नहीं बचा, फिर हमने आपको बताया था कि जहाँ पर सेसफल 0 बचे, आपको तुरंट वहाँ रुख जाना है, और इस वाले भाग को आप SCF बोल देते थे, तो बेसिकली SCF क्या वर आएगा, लेकिन ये तो आप रफ में कर रहे हैं, क्योंकि यूकलिड विधी तो कुछ और होती है, तो देखें, यूकलिड विधी में अब हम लिखते हैं, तो देखें, आप ज सेसफल तो आपके पास 102 आया था, तो आपने 102 कर दिया, अब आप यहां से देखो, आप लिखोगे 255 बराबर, आप आपने 102 से भाग दिया था, तो ये दो बार गया था, प्लस, फिर आपने देखा 51 बचा आपके पास, और फिर आप देखे 51 से आपने दोबारा भाग दिय तो यहाँ पर आप 102 गुणा ये देखिए 2 गुणा 51 आ गया प्लस 0 आ जाएगा चुकि सेस्वल 0 आ गया अर्थाद ये जो संख्या है वही आपके पास HCF हो जाएगा इस तरीके से तीसरे भाग का HCF अर्थाद मेहतम समाप वर्थिय आपके पास 51 आ जाएगा तो अब हम प्रश्ण संक्या दो हल करते हैं इस प्रश्ण में आपको बोला गया है कि दर्साइए कि कोई भी दहरात्मक विसम पूर्णांक 6Q प्लस 1, 6Q प्लस 3 या 6Q प्लस H की रूप का होता है जहां Q कोई एक पूर्णांक है तो देखिए यहां से आपको ये बात समझ में आ रही है कि कोई भी दहरात्मक विसम पूर्णांक इनकी फॉर्म में आपको सिद्ध करना है तो अब आप ये देखो कि 6Q प्लस 1 यहां पर भी आप देख रहे हैं 6Q प्लस 3 यहां पर भी आपने देखा 6Q प्लस 5 और ठाथ आपको ये समझ में आया कि 6 से एक तरीके से उस जो पूर्णांक आपको दिया हुआ है उसमें भाग देना है तो देखिए अगर आप कोई भी ध्हरात्मक पूर्णांक A मान लेते हैं तो अभी मैं लिख देता हूँ माना कोई ध्हरात्मक पूर्णांक A है तो अभी आपने यहां से हमने यह तो पहचान लिया कि आपको बेसिकली 6 से डिवाइड करने को बेसिकली बोला गया है तो देखो अगर आप यूकलिड विदी से लिखो गए से तो जब 6 से आप डिवाइड करोगे तो कुछ ना कुछ बार तो जाएगा तो 6 Q कर दिया प्लस कोई भी एक सेस्फल बचेगा क्योंकि आपने यूकलिड विदी से देखा था हम इसी तरीके से इसको लिखती थे तो अब आपने यह भी सीखा था कि यहां से जो R आएगा वो या तो 0 आ सकता है क्योंकि नहीं तो दोबारा वो 6 से दिबाइड होई जाएगा तो सेस्फल तो हमेशा 6 से कम ही आएगा और 0 से बढ़ाएगा या 0 आएगा तो अभी आप यह देखो कि आपके पास जो संख्याएं होंगी वो या तो संख्या हो सकती है A बराबर 6 Q प्लस 0 या आपके पास संख्या हो सकती है 6 Q प्लस 1 देखिए अभी मैं आपके पास सभी संभव केस बना दे रहा हूं कि आपके पास केस तरीके की संख्याएं हो सकती है आपके पास हो सकती है A बराबर 6 Q प्लस 2 हो सकता है A बराबर 6 Q प्लस 4 हो या ये वराबर 6Q प्लस 5 हो तो अभी आप ये देखो कि आपको तो ये सिद्ध करना था कि जो विसम पूर्णांग होंगे आप देख सकते हैं यहापर आपको बोला गया है कि विसम पूर्णांग इस रूप के होंगे तो विसम पूर्णांग वो पूरांक होते हैं, जिनमें 2 का भाग नहीं जाता पूरा-पूरा, तो अभी आप ये देखो कि इसमें तो 6 Q में केवल लिखा हुआ है, प्लस 0 है, तो ये तो 6 Q भी बचा तो आप देखरो हैं, दो गणा 3 Q आप लिख सकते हैं से, इसका मतलब तो ये हुआ कि 2 का भाग तो आप आसानी से दे सकते हो, तो ये आपके पास संपूर्णांका जाएगा, फिर आपने देखा कि इसमें आपके पास 2 का भाग नहीं जाएगा, क्योंकि देखिए, ये तो 2 का भाग जा रहा है तो आपको दिख रहा है कि 2 से तो आप पूरा-पूरा भाग दे सकते हैं, अर्थाद ये आपके पास संपूर्णांक हो जाएगा, इसी तरीके से देखिए, 6 Q प्लस 3 है, तो यहाँ पर आप 2 से common नहीं ले सकते हैं, पूरे-पूरे में से तो यह आपके पास विसम पूर्णांक हो जाएगा आप यहाँ पर देखेंगे, तो 6 Q प्लस 4 इसे आप 2 common लेके 3 Q प्लस 2 लेख सकते हैं अब चूंकि आपने 2 common ले लिया, इसका मतलब तो यह हुआ कि 2 से भाग तो संभव अर्थात यह आपके पास संपूर्णांक आ जाएगा, और यह आपके पास अंत में विसम पूर्णांक आ जाएगा तो अभी आप देखो कि आपने यह भी पचा कर लिया कि विसम पूर्णांक कौन-कौन से हो सकते हैं तो आपको मिला है, या तो 6 Q प्लस 1 तरीके का हो सकता है तो आप देखी, आपको यही सिद्ध करना था कि जो विसम पूर्णांक आएगा वो इन तीनों तरीके में से किसी एक तरीके का ही होगा, तो आपने यहाँ पर इसको सिद्ध भी कर दिया है चलिए, अब हम अगले प्रशन पर बढ़ते हैं, प्रशन संख्या 3 पर तो देखिए, प्रशन संख्या 3 में आपको बोला गया है कि कि किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकडी को 32 सदस्यों वाले आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है दोनों समूहों को समान संख्या में इस्तंबों में मार्च करना है उन इस्तंबों की अधिक्तम संख्या क्या होगी जिसमें वे मार्च कर सकते हैं तो अब आप देखिए इस प्रशन की लेंग्वेज को यहाँ पर आपको बोला गया है कि उन इस्तम्भों की अधिक्तम संख्या निकाल नहीं है अधिक्तम मतलब होता है महत्म अब आप ये देखो कि आपको बुला गया है कि दौरों को समान संख्या वाले स्तम्भों में मार्च करना है जो 32 सदस्य उनके भी इस्तम्भ आप बनाएंगे अब देखे, यहाँ पर इस प्रक्ष में तो बोला नहीं गया है, कि आप किस तरीके से महतम सभापवर्थ निकालते हैं, तो देखे, यहाँ पर आप इसको सीधे भाग करते हैं, तो आप सबसे छोटी संक्या 32 है, उससे 616 में भाग करते हैं तो देखे, आपके पास ये एक बार जाएगा और यहां 32 बचा फिर आपके पास यहां पर बचेगा 29 और ये 296 अब आप 32 से 296 में भाग देंगे तो देखे, आपके पास ये 9 बार चला जाएगा, और यहां जाएगा 9 दूनी 18 बचा रहे, और यहां पर 88, तो 288 आगया अब यहां से आप देखे, 16 में से 8 जाएगे, तो आपके पास 8 बचेगा और अब चुकि यहां पर सेस्फल 8 बचाए केवन, तो अब इस 8 से आपको इस 32 में भाग देना है तो देखे, आप भाग देंगे तो आपके पास यह 4 बड़ चला जाएगा तो आपने देखा, आपके पास सेस्फल तो कुछ भी नहीं बचाए अर्थाज 0 बचाए तो जब भी सेस्फल आपके पास कुछ भी नहीं बचाओ तो जो आपके पास भाजक होता है, इसी को आप एसीफ बोल देते हैं, तो यहां से जो आपके पास एसीफ हो जाएगा, वो 8 और यही आपका बेसिकली उत्तर हो जाएगा अर्थाज आप बोलेंगे कि उन इस्तंबों की अधिक्तम संख्या 8 होनी चाहिए जिसमें 32 सदस्य भी समान संख्या में आएगे और 616 सदस्य भी आ सकते हैं यह तो आपके पास बेसिकली एक तरीका रहा महतम समापवर्थिय निकालने का अब देखे, महतम समापवर्थिय आपको निकालना है 32 और 616 तो देखे, अब हम मैथड 2 से सीखते हैं कि महतम समापवर्थिय कैसे निकाला जाता है, तो देखे, सबसे पहले आप 32 की गुड़न खंड निकाल लीजेगा तो गुड़न खंड कुछ आपम इस तरीके से निकालते थे, छोटी कच्छा हों है ये आप 2 से भाग देंगे तो ये 16, फिर 2 से आप ये 8 बार जाएगा ये 2 से ये 4 बार जाएगा, दो से ये 2 बार जाएगा और 2 से ये दुबारा करोगना तो एक बार जाएगा अर्थात आपको समझ में आए कि 32 को तो आप लिख सकते हो तो देखिए, 616 को यदि आप भाग देंगे, तो देखिए, सबसे पहला आवाज जब रन खट 2 आएगा, तो उससे आप भाग देके देखेंगे, यह भाग तो चला जाएगा, क्योंकि 61 समसंग क्या है, तो यहां से आपके पास आजाएगा 308, फिर देखिए, दोबारा आप 2 से भाग यहां पर नहीं जाएगा, तो आप 7 से भाग दोगे, तो यह 11 आ जाएगा, और 11 से यदि आप भाग दोगे, तो यह आपके पास एक बच जाएगा, अर्थात, इसका मतलब यह हुआ, कि यदि आप 616 के गोड़न खट लिखोगे, तो आपके पास हो जाएगे, 2 ग एहत्म समाब वर्थि वो संक्याएं होती हैं, जो दोनों में common आए, जो 32 के गोड़न खट लिखोगे, तो यहां पर एक दो आ रहा है, तो एक दो यह आ गया, तो आपने दो लिख दिया, इसी तरीके से देखो, यह वाला दो, और यहां पर भी दो आएगा, तो यह भी बेस HCF लिखाता, यह यही आपका उत्तर हो जाएगा, तो इस तरीके से आपके पास HCF 8 आठ आजाएगा, अर्थाथ इस प्रशन का उत्तर भी 8 हो जाएगा, कि वे 8 इस्तंभव में मार्च कर सकते हैं, चलिए, प्रशन संख्या 4 को अभल कर लेते हैं, इस प्रशन में बोला गया है, कि यूकलिड विभाजन प्रमेका का प्रयोग करके, दरसाईए कि कि किसी धनात्मक पूरांक का वर्ग, किसी पूरांक M के लिए 3M या 3M प्लस 1 के रूप का होता है, तो अभी आप ये देखो, कि यहाँ पर अगर आप कोई भी एक धनात्मक पूरांक मान लेते हैं, तो सबसे पहले अगर हम मान लेते हैं, कि कोई धनात्मक पूरांक आपके पास A है, तो यहाँ से अगर उस धनात्मक पूरांक को आप तीन से विभाज़त करोगे, तो तीन स आप भाग दे रहे हैं तो सेसफल अर्थाद R जो है वो या तो 0 आ सकता है या 1 आ सकता है या 2 आ सकता है इससे कभी भी ज्यादा नहीं आएगा या आपने सीखाई है अर्थाद आपको समझ में आया कि जो संख्या है धनात्म कूर्णांक है A वो या तो 3Q तरीके का हो सकता है या आपके पास जो संख्या है A वो 3Q प्लस एक तरीके की हो सकती है या जो संख्या A आपने मानी थी वो 3Q प्लस दो तरीके की हो सकती है तो देखिए आपको ये तो समझ में आ गया अच्छा ध्यान आपको ये भी रखना है कि जो यहाँ पर Q होता है वो एक इंटीजर अर् का वर्ग अर्था 3Q का वर्ग करना पड़ेगा तो ये 9Q स्क्वाइर आ जाएगा इसी तरीके से देखे यहां पर हम इसका स्क्वाइर करेंगे तो यहां पर इस संख्या का स्क्वाइर करोगे तो 3Q प्लस 1 का होल स्क्वाइर आ जाएगा तो उसको थोड़ा हल कर लेते हैं तो a square देखिए आपके पास हो जाएगा 9 q square प्लस 6 q प्लस 1 या अब देखिए अगर आप इस a का वर्ग करोगे तो a square आपके पास हो जाएगा 3 q प्लस 2 का वर्ग और देखिए अगर आप इसको हल करोगे तो a square या जाएगा 9 q square प्लस 12 q प्ल सकते हो, a² बरावर, 3 को common ले लिया, तो 3 q² आ गया, इसी तरीके से अगर आप देखेंगे, इसको आप लिख सकते है, a² बरावर, देखें, तीन आप इन दोना में common ले सकते हैं, तो आपके पास आ जाएगा, 3 q square plus 2 q plus 1 और देखिए अगर आप यहाँ से a square आप लिख सकते हो देखो 9 q square plus 12 q plus 3 plus 1 आप लिख सकते हो तो अभी आप इस वाले भाग में से देखिए 3 common ले लेजेगा अगर आप 3 common लोगे तो a square बरावर पोछ तक मैं आपके पास बच जाएगा 3 q square plus 4 q plus 1 plus 1 बच जाएगा देखिए फिर आप यह देखिए कि अब चुँकि q तो एक पूरांग था तो 3 q square यह भी तो एक पूरांग ही आएगा अर्थात आप देख रहे हो कि यह आपके पास 3 m तरीके की संक्या है जहाँ m एक पूरांग है तो आपने देखा कि जो यह वर्ग आया वो 3 m तरीके का आया है इसी तरीके साब देखो यह भी तो आपके पास एक पूरांग ही है अगर इस पूरांग को आपने m माल लिया तो यह भी आपके पास a square जो आया अर्थात वर्ग उस्संक्या का वो 3 m प्लस 1 तरीके का आया और यदि आप देखो यहां से q चूंकि एक पूरांग है तो यह भी एक पूरांग यह भी एक पूरांग और 1 भी एक पूरांग होता है तो यह सब मिला के भी एक पूरांग ही आएगा तो यहां से भी आपने देखा कि ये आपके पास 3M प्लस एक तरीके का ही होगा यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि ये 3M जो यहाँ पर यहाँ पर और मैंने यहाँ पर लखे हैं वो 3M बरावर नहीं है बस M इस बात को प्रदस्रित कर रहे हैं कि M कोई भी एक पूरांग है तो देखें आपने देखा कि धनात्मक संख्या का येदे हमने वर्ग किया आप देख सकते हैं वर्ग करने को आपको बोला गया था धनात्मक पूरांग का येदे आपने वर्ग किया तो या तो वो 3M तरीके का आएगा या 3M प्लस 1 तरीके का आएगा इसी बात को आपको सिद्ध करना था तो इस तरीके से आपका यह प्रश्न सिद्ध हो चुका है तो अब हम प्रशनावली 1.1 का सबसे अंतिम प्रश्न अर्थात प्रश्न संक्या 5 हल करते हैं यहाँ पर आपको इस प्रश्न में बोला गया है कि यूकलिड विभाजन प्रमेका का प्रयोग करके दरसाइए कि किसी धनात्मा पूढांक का घन 9m, 9m प्लस 1 या 9m प्लस 8 के रूप में होता है तो देखिए सबसे पहले हमने जैसे पिछले प्रश्न में माना था कि कोई भी आप धनात्मा पूढांक ए माल लेते हैं और यदि आप उसे 3 से विभाजित करें तो कुछ पूढांक बार वो जाएगा अर्थात भागफल क्यू आ गया और कुछ सेस्फल भी बचेगा तो यहां से आपको समझ में आएगा क्यू तो एक पूढांक होना चाहिए तो आपने वो लिख दिया क्योंकि आप जानते हैं भागफल तो एक पूढांक ही आएगा और सेस्फल आ राया अब आप समझते हैं कि आर की वैल्यू आपके पास 0, 1 या 2 ही हो सकती है क्योंकि जब भी आप किसी संख्या में 3 से विवाजत करोगे इस संख्या को तो आपके पास सेस्फल या तो 0 आएगा या 1 आएगा या 2 आ सकता हैं तो इस तरीके से आपको समझ में आया कि वो संख्या आपके पास जो A आपने मानी थी वो या तो 3 Q तरीके की होगी तो अभी आप ये देखो कि आपको बोला गया था उस धनात्पंपूडांग का आपको घन निकालना है अर्थाथ घन निकालना है मतलब आपको पावर 3 कर देनी है तो देखे एक का घन अर्थाथ एक क्यूब यह हम बोल सकते हैं एक की घाथ 3 बराबर यहाँ पर 3 क्यूब की घाथ 3 आ जाएगा तो यहाँ से आपने देखा एक क्यूब बराबर 27 क्यूब का क्यूब आ गया अब देखे अगर आप इस वाले अगर संख्या थी तो इसका घन करोगे तो एक क्यूब यह आपके पास आ जाएगा तो यह आपको मिल जाएगा A cube बराबर, देखे, 9Q cube प्लस, अब देखे, इसमें यदि आप पहले इनको गणा कर दो, इस 1 cube को सबसा अंतमे लिखेंगे हम, तो यह 27Q इसको आजाएगा, प्लस 9Q का जवाब बन से को ना करोगे, तो 9Q आ गया, और इस 1 के cube अर्थाद 1 को आप यहां लिख दो, तो अब आप देखो, कि जब आप इसको करोगे A cube, तो यह आजाएगा 3Q प्लस 2 का whole cube, इस तरीके से आप देखो A cube आपके पास आजाएगा 9, sorry, यहां पर 3Q का cube था, तो यहां पर भी आपके पास 27Q का cube आजाएगा, तो यहां मैं 27Q का cube लिख दिया, इस ब प्लस यह आपके पास 12Q और कोश्टक में 3Q प्लस 2 आजाएगा, तो अभी आप जब इसको थोड़ा सरल करोगे, तो देखे, आपके पास आजाएगा A cube बराबर, 27Q cube प्लस 36Q square प्लस 24Q प्लस 8, तो देखे, अभी आपने उस धनात्मक पूर्णांग अर्थात A का घंतो कर द देखो कि आपको जो सिद्ध करना था, जो आपको ये घं आया, आपको बोला गया था, ये आपको सिद्ध करना था, वो इस तरीके का आएगा, तो 9M, 9M प्लस 1, 9M प्लस 8, इससे आप ये तो समझ में आ गया आपको, कि 9 से basically इनको विभाजित करना है, तो अभी आप देख ये यह इतना common ले सकते हो, 9, तो आपके पास आजाएगा 3QQ, प्लस 3Q square, प्लस Q, प्लस 1, और देखे, अगर आप यहाँ पर देखिन, 9 common ले लेंगे, तो आपके पास आजाएगा 1Q बराबर, अब यहाँ से आप देखो, कि यहाँ गया, 9, 3Q square, प्लस, यहाँ पर आपके पास 36 आएगा, तो यह आपके पास 108 Q Q आजाएगा, इसको मिने सोड़ा गलत कर दिये था, यह आपके पास आजाएगा, 108 Q square, प्लस 22 Q, तो देखे, इसमें आपने 9 common ले लिया, तो आपके पास आजाएगा, यहाँ से 12 Q, प्लस 8, प्लस 8, तो देख देखो, कि यह तो एक पूरांग की होगा, अर्थाद आपको A cube, अर्थाद उस धनात्माग पूरांग का घन 9M तरीके का मिल ला है, अगर आपने इसको M माना, M तो basically पूरांग को देनोट कर रहा है, A cube, यहाँ से अगर आपने यह पूरांग की आपको दिखाई दे रहा है तो यह 9M प्लस 1 तरीके का आएगा, और यहाँ से आपने देखा कि यह भी तो एक पूरांग की होगा, क्योंकि Q, 8 और यह Q सब पूरांग की है, तो पूरांग को का युक्षल हमेशा पूरांग की आएगा, तो यह 9Q प्लस 8 तरीके का आएगा, तो आपने यहाँ से देख प्रशलिया कि जो धनात्मग संख्या आपने मानी थी, अगर आप उसका घन कर रहे हो, तो वो आपके पास या तो 9m अधिन आपके पर गूए। तरीके का आएगा तो आप यहाँ पर देखो कि आपको यही दर्साने को बोला गया था तो इस तरीके से आपने इस प्रशन को हल कर दिया है और आप अंत में लिख सकते हो कि हैंस प्रूव्ड